Hello everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज की जो हमारी न्यू वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे integumentarysystem के derivatives के बारे में। एक्चुअली इसके बारे में हम लोगों ने कल पढ़ लिया है एपिडर्मल डेरिवेटिव, लेकिन उसको थोड़ा और इलाबोरेट करेंगे क्योंकि आप लोगों के ना सिलेबस में केवल मैमल वगैरह का नहीं दिया है, पूरे वर्टिब्रेट का आपको पढ़ना है। तो I am trying my best कि आप लोगों को बहुत अच्छे नोट्स हम प्रोवाइड कर पाए, ठीक है। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है अगर आप अच्छे से पढ़ो तो। Let's talk about it. देखिए ग्लैंड की अगर हम बात करें तो large variety of epidermal gland present होते हैं हमारे स्किन पे। अगर हम मैमल्स की पर्टिकुलरली बात करें, जैसे हमने कल आपको काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ाई थी, sweat gland, oil gland, hair follicle वगैरह सब कुछ पढ़ाया था ना, ठीक है। तो वैसे काफ़ी सारे ग्लैंड्स होते हैं, कुछ ट्यूबुलर होते हैं और कुछ एल्वियोलर होते हैं नेचर में, and always they are like multicellular, but कुछ यूनिसेलुलर भी होते हैं। कल हमने यूनिसेलुलर भी देखा था, मल्टीसेलुलर भी देखा था। ओके, जो प्रिंसिपल ग्लैंड्स हैं वो हैं आपके स्वेट ग्लैंड, जिसे कि हम सुडोफेरिक ग्लैंड बोलते हैं, and the B second one is our, जो प्रिंसिपल ग्लैंड में सेकेंड वन है वो है आपका, स्वेट ग्लैंड के अलावा ऑयल ग्लैंड, ठीक है, जिसे कि आप Sebaceous gland भी बोलते हो। तो सेकेंड हमारा क्या है, ऑयल ग्लैंड है। ओके, समझ गए आप। उसके बाद देखिए अगर हम आगे बढ़े तो हम सबसे पहले स्वेट ग्लैंड की बात करेंगे, क्योंकि हमने बोला ना कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। ओके, देखिए जो हमारा स्वेट ग्लैंड है, जिसे कि आप सूडो, सुडोरीफेरिक भी बोलते हो, क्या बोलते हो, Sudorific, Sudorific, ठीक है, Sudorific gland भी बोलते हो, ठीक है। तो इसे हम क्या बोलते हैं, पसीने वाली ग्रंथि बोलते हैं, जहां से हमें क्या मिलता है, काफ़ी सारा पसीना मिलता है। जैसे ना आपकी बॉडी जो होती है वो, अ, गर्मियों में कितना ज़्यादा पसीना आपके बॉडी से रिलीज होता है, only because of the presence of this gland. इस ग्लैंड, इस ग्रंथि के होने की वजह से आपके अंदर क्या होता है, काफ़ी सारा पसीना जो है वो बाहर निकलता है। और ये जो पसीना निकलता है वो क्यों निकलता है, ओनली आपके ऑस्मो रेगुलेशन के लिए। आपका जो एक्सेसिव सॉल्ट है, एक्सेसिव कोई भी वेस्ट है, नाइट्रोजनस वेस्ट हो गया या फिर एक्सेसिव वाटर है, तो वो मिक्स हो जाएगा और आपकी बॉडी से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये जो ग्लैंड्स होते हैं ये लॉन्ग होते हैं, क्वाइल्ड होते हैं और ट्यूबुलर होते हैं, ठीक है। क्या होता है भाई, ये लॉन्ग है और सबसे पहले ये ट्यूबुलर है और इस तरीके से ये क्या है, क्वाइल्ड है अपने में, ऐसे ये खूब सारे एक में क्वाइल्ड है, ठीक। ऐसे ग्लैंड्स आपको मिलेंगे। उनका लोअर पार्ट होता है वो धंसा होता है हमारे डर्मिस की लेयर में, और जो अपर पार्ट होता है वो ओपन हो जाता है आउटसाइड थ्रू अ पोर। जैसा कि कल हम लोगों ने पढ़ा था कि हमारी बॉडी में पहले होता है एपिडर्मिस, फिर हमारी बॉडी में होता है डर्मिस, ठीक है, जो कि काफ़ी, अ, चौड़ी एक लेयर है। उसके बाद हम लोगों ने देखा था हाइपोडर्मिस, जिसे कि हम सबक्यूटेनियस लेयर भी बोल रहे थे। तो जो हमारा स्वेट ग्लैंड है ना वो ऐसे यहाँ पर रहेगा, लेकिन क्वाइल्ड ट्यूबुलर के फॉर्म में, लेकिन इसकी पोर्स जो होंगी वो हमारे एपिडर्मिस से बाहर निकली रहेंगी, तभी जो स्वेट होगा वो बाहर की तरफ क्या होगा, हमारे स्किन पे आकर के आपको दिखाई देता है, ठीक है। फिर इनका डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है स्वेट ग्लैंड का वो डिफरेंट होता है हमारे मैमल्स में, यूनिफॉर्म नहीं है। ये नहीं कि एक ही जगह पे पाया जा रहा है सबकी बॉडी में, डिफरेंट होगा थोड़ा थोड़ा, ठीक है। अब देखो जैसे ये रही हमारी एपिडर्मिस, ओके, let me, अच्छा इससे ड्रॉ करते हैं, ठीक है। देखो ये हो गया एपिडर्मिस, ओके, ये हमारा सेक्शन एपिडर्मिस का है and this is our dermis, ठीक है, ये हमारी डर्मिस की लेयर है। तो आप देख रहे होगे कि यहाँ पे ये क्वाइल्ड स्ट्रक्चर है, ये वाला स्ट्रक्चर देख रहे हो आप, ये क्वाइल्ड स्ट्रक्चर है, ट्यूबुलर है, इसकी पोर्स देखो बाहर की तरफ खुली है, देखो ये, ये बाहर की तरफ खुली है, ठीक। तो ये क्या है हमारे, ये हमारे स्वेट ग्लैंड्स हैं जो स्वेट रिलीज करेंगे। और ये देखो ये स्वेट के पोर्स हैं, पसीने के ये पोर्स हैं जहाँ से स्वेट जो होगा वो आपकी बॉडी के बाहर आएगा। और जस्ट यहीं पर आपको हेयर फॉलिकल वगैरह भी दिखता है, ठीक है। तो डर्मिस में आपने देखा ये ब्लू वाला पार्ट जितना है, this is what, this is your sweat gland, जहाँ पे आपको स्वेट पोर्स मिलेंगे और यहीं से आपको क्या होगा, स्वेट बाहर निकलते हुए दिखाई देगा। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जो स्वेट ग्लैंड होता है वो हमारे हेयर फॉलिकल के पोर के साथ ही होते हैं खुले हुए, जैसे कि ये हेयर फॉलिकल है, ये हेयर फॉलिकल निकल रहा है तो उसी पोर से आप देखोगे कि स्वेट जो होगा वो भी निकलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अब देखिए इन केस ऑफ मैन, जैसे कि हमने बोला कि मैमल्स में ना डिफरेंट तरीके से ये फैले हुए हैं। जैसे अगर हम अपने इंसानों की बात करें तो मैन में जो स्वेट ग्लैंड होते हैं वो बहुत सारे होते हैं पाल्म पे, सोल पे एंड आर्म पिट पे। कहाँ कहाँ होते हैं? हमारी हथेलियों पे, आपका हाथ आप खोल के देखो आपकी हथेलियों पे प्रेजेंट होंगे, आपके तलवों पे जो आपका पैर है नीचे उन तलवों पे, और आपकी बाह के गड्ढों पे जो आपके आर्म पिट है वहाँ पर आपके बहुत ज़्यादा स्वेट ग्लैंड प्रेजेंट होंगे। गर्मी जब होती है तो पसीने सबसे ज़्यादा इन्हीं रीजन से बाहर आते हैं। फिर हमारे कैट, डॉग, रैट में जो हमारे आपके कुत्ते बिल्ली हो गए और चूहे हो गए, ठीक है, जो कैट, डॉग, रैट हो गए, जैसे कि आपके बिल्ली, कुत्ते, चूहे, इनमें जो स्वेट ग्लैंड होता है ना, ये इन लोगों के ना तलवों पे, जो पैरों के जो तलवे होते हैं ना, उन पे पाए जाते हैं। ये सब चीज़ें थोड़ा सा माइंड में रखना, पूरा रटने की जरूरत नहीं है, लेकिन याद रखना कि हमारे मैन में किस में किस में पाए जा रहे हैं, ह्यूमन बीइंग में हमारे पाल्म पे, सोल पे, आर्म पिट पे। लेकिन वही अगर हम कैट, डॉग, रैट की बात करें तो उनके तलवों पे, जो पैर के तलवे होते हैं उन पे पाए जाते हैं हमारे स्वेट ग्लैंड, ठीक है। उसके बाद जो रैबिट होता है ना, इन पे जो ग्लैंड्स होते हैं वो इनके लिप के अराउंड, इनके जो ओठ होते हैं ना खरगोश में, उनके अराउंड पे ये जो स्वेट ग्रंथि है, जो पसीने की ग्रंथि है, वो पाई जाती है, ठीक है। उसके बाद जो स्वेट होता है वो वाटरी होता है अपीयरेंस में, बट ये कलर रेड में हो जाता है certain animals like hippopotamus and macropus. तो आपको पता होगा जब आप जू गए होगे तो हमेशा आप आ, क्या देखते हो ना, गुलाबी कलर का पसीना देखते हो, कि गुलाबी कलर के पानी देखते हो आप हिप्पोपोटामस जहाँ पे रहता है। क्यों? क्योंकि उसका पसीना ही गुलाबी कलर का होता है, यहाँ पे रेड लिखा हुआ है तो गुलाबी कलर का होता है। और मैक्रोपस जो हमारे कंगारू वगैरह हो जाते हैं उनमें भी आप ये स्वेट ग्लैंड का कलर कुछ और देखते हो, ठीक है। तो आपको ये पता चल गया कि स्वेट जो है, जो पसीना है वो वाटरी कलर का होता है, थोड़ा पा, पानी जैसा दिखने में होता है। लेकिन लेकिन दरियाई घोड़े और जो आपके मैक्रोपस हैं इनमें जो रंग होता है इनका ये लाल होता है, ठीक है। तो हमने क्या किया अभी तक पढ़ लिया, एक बार हम उसका आपको समरी बता देते हैं। देखिए हमने स्वेट ग्लैंड के बारे में पढ़ा ना, तो हमने ये पढ़ा कि ये ट्यूबुलर होंगे, ऐसे ही आपको कॉपी में लिखना है, ठीक है। कॉइल्ड होंगे और क्या होंगे, लॉन्ग होंगे, ठीक है। और इनका जो नीचे का सिरा होगा, ये ये वाला पार्ट जो होगा ये डर्मिस में पाया जाएगा। और ये जो पोर है ऊपर का, ये जो पोर है ये हमारे एपिडर्मिस में पाया जाएगा, ठीक है। और उसके अलावा ये वाटरी होते हैं, ठीक है। उसके बाद ये मेन में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, सोल में, आर्मपिट में, और बताओ जल्दी बताओ कहाँ पाए जाते हैं, आपके हथेलियों में, ठीक है, आपके पाल में, ओके। उसके बाद हमने पढ़ा कैट, डॉग एंड रैट। तो इनमें कहाँ पाया जा रहा है, इनके जो पैर के सोल है, सोल ऑफ फिट में पाया जा रहा है, ठीक है। फिर हमने क्या पढ़ा, कैट डॉग, उसके अलावा रैबिट में, रैबिट में ये लिप के अराउंड पाए जाते हैं, ठीक है। और हिप्पोपोटामस एंड मैक्रोपस में ये रेड कलर के आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही आपको नोट्स बनाना है, बहुत लाइन बाय लाइन नहीं लिखना है। हिंदी वाले बच्चों भी आप लोग सीधा सीधा लिखो, कहाँ कहाँ क्या प्रेजेंट है, किसमें किसमें कैसे कैसे पाए जा रहे हैं, बस आपको यही सारी चीज़ें जो है ना आपको अपनी कॉपी में कंसिडर करना है, ओके। आपका नोट्स जो है लीजिए वो तैयार हो गया, ठीक है। तो ये इस तरीके से लिख लेना। इसके फंक्शंस पढ़ लेते हैं कि हमारे स्वेट ग्लैंड के फंक्शन क्या है। जो सिक्रीशन होता है हमारे स्वेट ग्लैंड का उसे हम स्वेट बोलते हैं। जो पसीने की ग्रंथियां जो हैं जो वो सिक्रीट करती हैं उसे हम क्या बोलते हैं, पसीना बोलते हैं, स्वेट बोलते हैं। जो स्वेट्स होते हैं ये रिमूव करते हैं नाइट्रोजनस वेस्ट और हमारे बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने में, रेगुलेट करने में बहुत ज़्यादा सहायता करते हैं। नाइट्रोजनस अपशिष्ट जो आपके वेस्ट हैं उनको हटाने में सहायता करते हैं और शरीर के तापमान को नियंत्रित करने में मदद करते हैं। ये बिलीव किया जाता है कि जो हमारे आई, जो आई मार्जिन के पास जो मोल होता है वो एक मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड है जो कि सिमिलर आपको दिखाई देता है। अब ये बता रहे हम तुम्हें कहाँ है, जो हमारे आई है ना, जो हमारी आंखें हैं, प्यारी प्यारी काली काली आंखें, वो जो हैं ये आँखें हैं हमारी, ये किसी की भी आँखें मान लो, तो जो आपकी दो आँखें होती हैं ना, तो यहाँ आप देखते हो नोज़ आ रहा होता है, तो यहाँ पे जब आप सो के उठते हो तो आपको वैक्स नज़र आता है, सो के उठते हो तो वैक्स रहता है ना, जिसे आप कीचड़ बोलते हो, आप साफ करते हो। तो ये जो वैक्स सिक्रीटिंग ग्लैंड है ये आपके ईयर पैसेज में भी प्रेजेंट होता है, जो आपके ईयर में वैक्स बनाता है, जो आप जिसको खोटी बोलते हो, ठीक है। तो अपनी भाई हिंदी वाली भाषा से भी आपको समझ में आ जाएगा कि आपकी आँखों में जो कीचड़ आता है वो भी कहाँ से आ रहा है, एक मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड से, ऐसा स्वेट ग्लैंड जो कि मॉडिफाई है। और जो आपके ईयर वैक्स है, जो आपके कान में खोटी आती है, वो भी क्या है, मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड से आ रही है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। ऐसा माना जाता है कि मनुष्य की आँखों के किनारे स्थित जो मोल ग्रंथियाँ हैं वो संशोधित मॉडिफाइड हैं, और ये बाहरी कान मार्ग पे जो आप आ, है ग्लैंड, वो भी मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड है। That's all about the sweat gland. Now let's talk about sebaceous gland. Sebaceous gland क्या होता है? ये ग्लैंड एल्वियोलर होते हैं, कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देंगे ये, ठीक है, ऐसे ऐसे एल्वियोलर दिखाई देंगे, ठीक है। एल्वियोलर नेचर के होते हैं, बैग नुमा इनका स्ट्रक्चर होगा। जनरली ये एसोसिएटेड होते हैं हमारे हेयर से। ये अकर होते हैं hairless part of the body पे, around the genital area, tip of the nose, उसके बाद बॉर्डर ऑफ लिप इंडिपेंडेंटली। ये जनरली एसोसिएट करते हैं, बालों से ये जुड़े हुए होते हैं, लेकिन ये बाल रहित हिस्सों पे पाए जाते हैं, ठीक है। अंदर से बालों से जुड़े होंगे लेकिन बाहर जा कर के वो अलग पाए जाएंगे। जैसे कहाँ कहाँ पाए जा रहे हैं, तो योनि जो आपकी जनांग अंग है, जो आपकी जेनाइटल एरिया है, किस आपके मेल एंड फीमेल में जो जेनाइटल एरिया है, लाइक आपके वेजाइना के पास, पेनिस के पास, वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद आपकी जो नोज़ है, जो आपकी नाक है, उनकी नोक पे, जो नाक है ना, उसके ऊपर आपको देखने को मिलेगा ये। और ये जो ग्लैंड है ये आपको लिप के बॉर्डर पे भी देखने को मिलेगा। अब जो जो पार्ट आपने देखा वो सभी सब, जो पार्ट है वो काफ़ी ज़्यादा क्या है, सॉफ्ट एंड आपके बहुत ही लाइक आप बहुत उसको ना वो करके रखोगे, संभाल के रखोगे, ठीक है। आपके नोज़ देखो, नोज़ के टिप पे पाया जा रहा है बिकॉज आपके नोज़ को मॉइस्चराइज़र चाहिए। आपके लिप के किनारे किनारे पाया जा रहा है बिकॉज आपके लिप को मॉइस्चराइज़र चाहिए। तो oiling is like very necessary. तो ह्यूमन बॉडी में पहले से ही वो चीज़ प्रेजेंट है, ऑयल ग्लैंड, जिसे कि हम Sebaceous gland बोलते हैं, ठीक है, जो कि एज अ मॉइस्चराइजर काम करता है सभी जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं उनमें। ये ग्लैंड्स एब्सेंट होते हैं, this is very important point कि कहाँ ये एब्सेंट होते हैं। तो ये एब्सेंट होते हैं कुछ ऑर्गेनिजम्स में, जैसे कि नाम है पैनगोनी, पैनगोलिन, सीटे और साइरेनिया, ठीक है। तो ये ऑर्गेनिजम्स हैं जिसमें क्या होगा, स्वेट ग्लैंड नहीं पाया जाएगा। अब देखिए ये हमारा एपिडर्मिस है, This this is our epidermis, okay, and this is our dermis वाला लेयर, ठीक है, ये डर्मिस हो गया ना, देखो, और ये नीचे हमारा हो गया, ये नीचे हो गया हाइपोडर्मिस। तो आपको डर्मिस के जगह पर ना क्या दिखाई देगा आपको, यहाँ देखो देखो देखो, ये हेयर फॉलिकल है, ये हेयर फॉलिकल है नीचे, ठीक है, ये हेयर जा रहा है ऊपर, ऐसे जा रहा है ना। अब देखो ये नीचे से तो हेयर से जुड़ी हैं, ये देखो ये नीचे से तो हेयर से जुड़ी हुई है, लेकिन ये ऊपर जाके गायब हो जा रही हैं। तो इसीलिए बोला गया था कि ये हेयर से एसोसिएट तो करती हैं, लेकिन आपको बाहर से ऐसे दिखाई देगा कि ये हेयर, अ, जो ग्लैंड्स है ना, जो हेयर्स हैं उनसे बहुत ही ज़्यादा सेपरेट हैं, नीचे रूट से जुड़ी हुई हैं, शूट पे आते वक्त वो पूरी की पूरी तरह ख़त्म हो जा रही हैं, ठीक है। अगर इसे इनलार्ज करके देखोगे तो तुम पहले बेसल सेल इनका देखो, जो एल्वियोलर है तो कुछ ऐसे स्ट्रक्चर इनका बना है, जो ये इनका एरिया हमने बनाया, ये जो एरिया बनाया है ऊपर का, this is what, this is basal cell, ये पूरी तरीके से बेसल सेल है, ठीक है, ये कुछ इस तरीके से ये बेसल सेल से बनी हुई है। फिर सेकंड आपको इसमें देखने को मिलेगा अनडिफरेंशिएटेड सीबोसाइट। सीबोसाइट मतलब क्या कि ऑयल, जो आपको ऑयल ग्लैंड है ना, जो कि अनडिफरेंशिएटेड है, ठीक है, क्या है वो, अनडिफरेंशिएटेड है, तो इन्हें हम कहेंगे आपके अनडिफरेंशिएटेड सीबोसाइट। साइट मतलब सेल, सीबो मतलब ऑयल ग्लैंड, ठीक है, ऐसे सेल जो कि ऑयल रिलीज कर रहे हैं। फिर आपको कुछ दिखाई देंगे क्या, आ, एक मिनट एक मिनट, जो अनडिफरेंशिएटेड सेल होंगे ना वो आपके आ, से केवल से केवल पूरी की पूरी कॉर्नर्स पे पाए जाएंगे। Wait a minute, this is your undifferentiated cell, ठीक है, सीबम सेल। उसके बाद सेकेंड आपको दिखाई देगा डिफरेंशिएटेड, डिफरेंशिएटेड सीबोसाइट दिखाई देगा, ठीक है। और एक ही जगह पर क्लस्टर में आपको क्या दिखाई दे देगा, क्लस्टर में आपको दिखाई दे देगा यहाँ पे खूब सारा सीबम, एंड यही सीबम जो होगा वो रिलीज़ किया जाएगा हमारे ऑयल ग्लैंड से, जो कि बाहर आपके बॉडी पर दिखाई देगा। तो ये आपका हो गया आपके ऑयल ग्लैंड के बारे में। अब इनके फंक्शंस पढ़ लो। इनका सिक्रीशन जो होता है उसे हम सीबम कहते हैं। ये ऑयली नेचर के होते हैं और हेल्प करते हैं बॉडी को मॉइस्चराइज रखने में, ऑयली बनाने में। ग्रंथि जो है इसे हम सीबम नाम से बोलते हैं, या तेलीय प्रकृति का होता है और शरीर में तेलीय बनाए रखने में मदद करता है, पूरी तरीके से मॉइस्चराइज करता है। मीबोमियन ग्लैंड जो होता है आईलिड के पास, वो मॉडिफाइड Sebaceous gland होता है। ये ऑयली फिल्म सिक्रीट करता है सरफेस ऑफ द आईबॉल. जो हमारी आई बॉल है ना बीच की, आप कभी किसी की आंखों को बहुत ही ज़्यादा गौर से देखना ना, तो आप जो आई बॉल है ना, जब उस पर नज़र डालोगे तो वो आई बॉल हमेशा ही ना तुम्हें ना थोड़ी सी मॉइस्चराइज दिखेंगी, थोड़ी सी ना गीली गीली दिखेंगी और वो हमेशा लगेगा कि आंखें जो है वो पानी से भरी हुई हैं, ऐसा लगता है। क्यों? क्योंकि जो हमारी आईलिड होती हैं, जो हमारी आईलिड है ना, जो आ, वो उसके जो आईलिड हैं उनके पास एक ग्लैंड है, मीबोमियन ग्लैंड करके, ये Sebaceous gland का मॉडिफाइड ग्लैंड है, समझ रहे हो। जैसे स्वेट ग्लैंड का भी मॉडिफाइड ग्लैंड था ना, वैसे ही यहाँ पे जो ऑयल ग्लैंड है उसका भी मॉडिफाइड ग्लैंड है, जिसे कि हम मीबोमियन ग्लैंड बोल रहे हैं। ये हमारे आई बॉल को क्या करती हैं, पूरी तरीके से कवर की रहती हैं, मतलब इनसे जो सिक्रीशन हो रहा है, और एक ऑयली फिल्म ये क्या कर देती है, हमारे आई बॉल पे बना करके रखती हैं जो सिक्रीशन। अच्छा, अब स्केंट ग्लैंड के बारे में पढ़ लो तुम, ठीक है। स्केंट ग्लैंड क्या होता है, गंध, जिससे कि ना खुशबू आती है आपके बॉडी से। तो स्केंट ग्लैंड जो होता है ये ऑयल ग्लैंड से रिलेटेड है, ये एक्ट करता है एज अ सेक्स अट्रैक्टेंट, ठीक है। They are situated on different part of the body. अब स्केंट ग्लैंड के बारे में अगर तुम्हें बताएं तो ये एक सेक्स अट्रैक्टेंट है, मेल में पाए जाएंगे फॉर द फीमेल, फीमेल में पाए जाएंगे फॉर द मेल, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, डिफरेंट बॉडी पार्ट पे ये प्रेजेंट होते हैं। जैसे अगर हमारे डियर फैमिली की बात करें तो स्केंट ग्लैंड जो होता है वो नियर द आई, आंखों में पाए जाते हैं, मतलब आंखों के आसपास। कार्निवोर्स में ये नियर द एनस पाया जाएगा। पिग एंड गोट में ये कहाँ पाया जाएगा, बिटवीन द टोज, जो उनकी उंगलियां होंगी पैरों की ना, उनके बीच में पाया जाएगा, ठीक। All about the today's video. क्या क्या पढ़ लिया हमने इस वीडियो में, तो हमने एक स्वेट ग्लैंड के बारे में पढ़ा, फिर हमने ऑयल ग्लैंड के बारे में पढ़ा, ओके, एंड हमने एक स्केंट ग्लैंड में, मतलब एक थोड़ा सा होता है ना कि एक्स्ट्रा कुछ पढ़ लेना, तो हमने स्केंट ग्लैंड के बारे में भी पढ़ लिया, ठीक है। स्वेट ग्लैंड में भी हमने आपको बहुत चीज़ें बताई, साथ में आपको मॉडिफाइड वाला भी बताया, इसमें भी आपको मॉडिफाइड ऑयल ग्लैंड्स बताए, कहाँ कहाँ किसमें किसमें क्या प्रेजेंट है, सब कुछ हमने आपको बता दिया। जितना ज़रूरी है उतना ही यहाँ पे पढ़ाया जाता है, इससे अधिक आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इतना पढ़ो, नोट्स बनाओ और मस्त पेपर दे के आओ, ठीक है। तो that's all about the today's video. छोटी सी वीडियो ही बनाया है हमने, एक और वीडियो आपको मिलेगी शाम उम तक, जहाँ पर हम आपके साथ फंक्शन ऑफ इंटेग्यूमेंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो integumentarysystem के क्या-क्या फंक्शन है वो सब हम इलाबोरेट वे में आपके साथ डिस्कस करेंगे, तो वो वीडियो देखने के लिए भी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। नए होंगे तो हाँ भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने जूनियर्स एंड, अ, सीनियर्स के पास शेयर करना, और वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कर देना। Okay, bye bye, take care, be happy, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।